Positive atheism Hindi channel प्रेक्षकों को स्वागत। हम हिंदी के प्रमुख कवि M.P. Kamal जी से लिखी हुई भारत के वीर सपूत लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, इस पुस्तक से तिलक की जीवन गाथा को जान रहे हैं ना। आज के अंक में पिताजी का निधन के बाद क्या हुआ अब हम जानेंगे। तिलक की पिता की तबीयत एक दिन बहुत बिगड़ गई और उनका निधन हो गया। तिलक के पिता की मृत्यु के बाद काकी ने तापी के पिता से निवेदन किया कि वे अब तापी को ससुराल में ही छोड़ दे। तापी के पिता ने तापी को ससुराल में छोड़ दिया। जब घर में पहली बार बालिका वधू के रूप में तापी ने कदम रखे तो तब खुशियां ही खुशियां थी। चारों ओर हंसी के ठहाके और गीतों की लोरियां थी। परंतु अब की बार जब तापी आई तो उसी घर में मौत का सन्नाटा, गम के अंधेरों में गिरे परिवारजनों के उदास चेहरे और लुटी लुटी आंखों से ढुलकते आंसुओं के रेले थे। बालिका वधू यह सब देखकर सहम गई। उसकी आंखों में चमक की जगह उदासी और आंसुओं ने ले ली। वह एक गुमसुम गुड़िया सी परिवारजनों के दुख बांटने लगी। सोलह वर्ष की अवस्था में अठारह सौ बहत्तर में तिलक ने मैट्रिक की परीक्षा पास की और डेक्कन कॉलेज में प्रवेश ले लिया। पुणे का डेक्कन कॉलेज उन दिनों विशेष रूप से प्रसिद्ध था। वर्ड्सवर्थ, छत्रे और प्रोफेसर सूट जैसे विद्वान उन दिनों डेक्कन कॉलेज में पढ़ाते थे। प्रवेश लेते ही तिलक की मुलाकात R N Mudholkar, D A Khare, M B Chaubal, Chandavarkar और खापर्डे से हुई। विचारों की समानता के कारण इनके साथ शीघ्र ही तिलक की घनिष्ठता बढ़ने लगी। पिता की मृत्यु ने तिलक को हिलाकर रख दिया था। डेक्कन कॉलेज में यद्यपि उन्हें मित्रों से बहुत बल मिला, परंतु फिर भी वे उस सदमे को भुला न सके। उन्हीं दिनों उन्होंने स्वास्थ्य सुधारने के लिए अनेक प्रयत्न किए, जिसके परिणाम स्वरूप ग्यारहवीं कक्षा में वे फेल हो गए। अगले वर्ष उन्होंने अपने आप को संयत किया और अब वे एक जिंदा दिल नवयुवक के रूप में सामने आए। अपने दोस्तों के साथ हंसी मजाक करने से लेकर जमक तर्क करने और हर हाल में जीतने के लिए वे चर्चा में रहने लगे। जो उन्हें ठीक लगता था वे उसे बेझिझक कहते थे।
किसी को बुरा लगे या भला, इस बात की वे परवाह नहीं करते थे। उनके इस गुण के कारण लोग उन्हें मिस्टर ब्लंट कहने लगे। तिलक अपने निश्चय में इतने दृढ़, अपने विचार के प्रति इतने समर्पित थे कि वे किसी की टिप्पणी की कोई परवाह नहीं करते थे। वे वही करते थे जो उन्हें उचित लगता था, परंतु उनके औचित्य की कसौटी में उच्छृंखलता अथवा अहंकार नहीं था। वे पहले सत्य की परख करते थे, उसे व्यावहारिक तुला पर तौलते थे, उसके बाद उसे विवेकपूर्वक लागू करते थे। ऐसा करते समय वे अपनी आंखें खुली करते थे, फिर किसी की भी सलाह मानने को वे तैयार नहीं होते थे। अगरकर से तिलक के विचारों की पटरी विद्यार्थी जीवन में खूब बैठी। देश की आर्थिक दुर्दशा और देश पर अंग्रेजी शासन, ये दो बातें उस समय हर विचारशील नवयुवक की आंखों में खटकती थी। शिक्षा प्राप्त करते करते छात्र चौंक पड़ते थे, हमारे देश में आखिर यह हो क्या रहा है? तिलक के मन में तो बचपन से ही ये दोनों प्रश्न घुमड़ रहे थे। अगरकर भी इन्हीं दोनों प्रश्नों से परेशान थे। दोनों की पीड़ा एक थी, दोनों की प्रेरक शक्ति एक थी। दोनों किस दिशा में जाए, क्या करे क्या ना करे, यह सारी उथल पुथल दोनों के मन में एक जैसी थी। स्नातक के अंतिम वर्ष में वे दोनों इस विषय पर सोचते सोचते पूरी पूरी रात निकल देते थे। स्नातक होने के बाद वे क्या करेंगे, दोनों एक दूसरे से विचार विमर्श करते थे। तर्क वितर्क द्वारा एक दूसरे से बहस करते हुए किसी निष्कर्ष पर पहुंचने का प्रयास करते थे। इसी कश्मकश में तिलक ने स्नातक की परीक्षा उत्तीर्ण कर ली और एमए में प्रवेश ले लिया। इसके बाद क्या हुआ, हम अगले अंक में जानेंगे। धन्यवाद।
Please download Samaram multi-channel app and watch your favorite channels from your mobile. App available on Google Play Store and subscribe to the channels.
For more videos, please subscribe to this channel Positive Atheism and activate the bell icon.